नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Industrial Solutions में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Friends, आज की जो वीडियो होने वाली है, अगर आप हाइड्रोलिक्स की बात करें या PLC प्रोग्रामिंग की बात करें या फिर Electrical Wiring की बात करें, इन तीनों कॉन्सेप्ट के हिसाब से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आज की वीडियो। Because friend, आज की वीडियो के अंदर हम, हम एक Double Acting Cylinder लेंगे, हाइड्रोलिक या न्यूमेटिक सिलेंडर, और इसका हम Hydraulic Circuit design करेंगे, साथ में हम इसका PLC program भी डिजाइन करेंगे और उसके साथ हम उसकी इलेक्ट्रिकल PLC wiring भी देखेंगे कैसे उसकी वायरिंग की जाती है। तो फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट क्यों है फ्रेंड, इस एक वीडियो के अंदर आपको तीनों कंप्लीट कॉन्सेप्ट मिलने वाले हैं। और फ्रेंड्स, इसी के साथ मेरा जो मोटिव था चैनल बनाने के पीछे Industrial Solutions का, वो यही था, आपको कंबाइंड नॉलेज मिल जाए, चाहे आप मैकेनिकल की नॉलेज लें, चाहे इलेक्ट्रिकल की हो या फिर आपकी ऑटोमेशन की। और जैसे कि आज आप देखेंगे, इन तीनों का यूज करके हम एक हाइड्रोलिक सिलेंडर को ऑपरेट करेंगे और तीनों चीज इसकी डिजाइन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और डायरेक्टली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन लेके चल रहे हैं हम फ्रेंड। क्वेश्चन क्या कह रहा है, मान के चलिए हमारे पास कोई पुश बटन है पीबी वन, अगर मैं इसको प्रेस करता हूं तो आपका जो हाइड्रोलिक सिलेंडर है वो फॉरवर्ड जाता है, एफ डब्ल्यू डी। दूसरा पुश बटन पीबी टू, जब मैं इसको प्रेस करता हूं तो आपका जो हाइड्रोलिक सिलेंडर है वो रिवर्स आता है, रिवर्स। बस ये कंडीशन है हमारे पास और इसी कंडीशन के हिसाब से हमें अपनी सबसे पहले हम Hydraulic Circuit design करेंगे। Hydraulic Circuit design करने के लिए सिंपल सा हम एक डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व लेने वाले हैं फ्रेंड्स। दो कंडीशंस का मैंने डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व ले लिया है। ये इसकी कॉइल है और साथ में मैं इसके अंदर जो पोर्ट्स होते हैं उनको भी डिजाइन कर देता हूं। सिंपल सा मैंने दो कंडीशन का फाइव पोर्ट का एक डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व लिया हुआ है। इसकी अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए फ्रेंड्स तो डिस्क्रिप्शन में आपको वो भी मिल जाएगी, मैंने अपलोड की हुई है। और इसके साथ मैं इसकी थोड़ा सा इसके कमेंट्स भी कर देता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाएगा जब हम इसकी Electrical Wiring करेंगे। ये कॉइल है आपकी मान लीजिए वाई वन, ये वाली कॉइल है आपकी वाई टू, जो ये सेंटर वाला है ये आपका प्रेशर पोर्ट है, यहां से आपका तेल या फिर अगर आप एयर की बात करें न्यूमेटिक में तो एयर आगे जाएगी, ठीक है ना। ये आपके पोर्ट्स होते हैं फाइव थ्री, ये आपका वन नंबर पोर्ट होता है, ये आपका फोर नंबर का पोर्ट होता है, ये आपका टू नंबर का होता है। अब इसी को हम कनेक्ट कर देंगे एक हाइड्रोलिक सिलेंडर से। तो वो कैसे कनेक्ट करेंगे, कुछ नहीं करना है, उसके लिए आपको एक सिंपल सा एक हाइड्रोलिक सिलेंडर लेना है। ये मान लीजिए उसकी पिस्टन हो गई, इसी को हमें फॉरवर्ड रिवर्स ऑपरेट कराना है। तो उसके लिए क्या करना है, हमें एक इस पोर्ट पे दे देंगे और ये वाला आपका इस पोर्ट पे। जब ऑयल यहाँ से जाएगा तो ये फॉरवर्ड मूव करेगा और इधर से ऑयल रिवर्स आ जाएगा। दूसरी कंडीशन है जब ये वाली लगेगी तो ऑयल यहाँ आएगा तो ये बैकवर्ड कंडीशन में आ जाएगा और यहाँ से आपका ऑयल फ्लो कर देगा। तो ये हो गया फ्रेंड आपका Hydraulic Circuit. लो मैं लिख लेता हूँ H Y D hydraulic circuit. इसके लिए डिटेल वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दी है। अब इसी को लेके सबसे पहले हम डिजाइन करते हैं इसका PLC wiring. ध्यान कीजिए फ्रेंड्स, क्या बोल रहा हूं मैं, PLC wiring. उसके लिए मान लीजिए ये एक वायर लिया मैंने, फेज वायर मान लीजिए, और इसके साथ जैसा मैंने क्वेश्चन में बोला है हमें वही करना है। क्वेश्चन में क्या बोला है मैंने, कोई पुश बटन है, कौन सा पुश बटन है, पी बी वन। तो मान लीजिए मेरा एक पुश बटन है पी बी वन, जब मैं इसको प्रेस करूंगा तो सिलेंडर फॉरवर्ड जाएगा, ठीक है। एक और पुश बटन भी है, ये है हमारा पी बी टू, ये भी मैंने पुश बटन बना लिया एक और। और जब मैं पी बी टू को प्रेस करूंगा तो हमारा पुश बटन सिलेंडर रिवर्स आएगा। ये दोनों मैंने कहां कनेक्ट कर दिए, आप जानते हैं फ्रेंड्स इनपुट पे क्या होते हैं, जो पुश बटन की वायरिंग होती है वो PLC के इनपुट पे जाती है। तो मान लीजिए कि ये PLC आपकी, ये मैंने इनपुट पे दे दी है, ये है आपका इनपुट I one और ये आपका इनपुट हो गया आई टू। ऐसे और भी सारे इनपुट होंगे, ये आपकी PLC है, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसके आउटपुट भी होंगे PLC के, तो मान लीजिए ये आपका Q one and Q two, ये आउटपुट है, O one and O two बोल सकते हैं आप, या फिर Q one and Q two. अब जो फ्रेंड डायरेक्शन वॉल्व की कॉइल होती हैं, ये आपकी क्या होती हैं, ये आपके आउटपुट्स होते हैं। PLC के लिए जो आउटपुट देंगे, जो आउटपुट जाएगा, जैसे फील्ड से आपके इनपुट आ गया जो कि पुश बटन के थ्रू, और PLC जो आउटपुट देगी वो किसके, किसको देगी, एक तरह से जो आपकी कॉइल्स हैं, तो ये आपकी आउटपुट में आएंगे। लीजिए मैं इनका सिंबल भी बना देता हूँ कॉइल्स का। कौन सी कॉइल है ये, डायरेक्शन कंट्रोल वॉल्व की, एक क्यू टू है। दो आउटपुट क्यों लिए मैंने, क्योंकि दो पुश बटन है, एक इनपुट पी वन से देगा, एक हमें आउटपुट मिलेगा पी टू के कारण, और ये हमारे आके यहां मिल गया। ये हो गया फ्रेंड्स आपका सिंपल सा PLC का वायरिंग। ये मान लीजिए वाई वन कॉइल है, ये आपकी वाई टू कॉइल के लिए। तो जैसे ही आप पुश बटन पी वन को प्रेस करेंगे, ये इनपुट कनेक्ट हो जाएगा और ये एक आउटपुट देगा, उस आउटपुट के थ्रू आपकी कॉइल वाई वन पे सप्लाई पहुंच जाएगी, और जैसी सप्लाई पहुंच जाएगी ये वाली कंडीशन आपकी यहां आ जाएगी और सिलेंडर आपका फॉरवर्ड की तरफ मूवमेंट करने लगेगा। चलिए फ्रेंड, अब इसी को हमें, ये हो गई आपकी electric wiring, electric PLC wiring, PLC wiring. अब इसी का हमें क्या डिजाइन करना है फ्रेंड, सबसे इंपॉर्टेंट इसका PLC ladder logic. Ladder logic के लिए तो आप जानते ही हैं, सबसे पहले हम लैडर लाइंस देते हैं।
ये पावर लाइंस होती हैं आपकी। तो सिंपल सा क्वेश्चन में क्या हो रहा है, अगर हम इसे देखें, जब आपका इनपुट पुश बटन वन प्रेस करोगे तो इनपुट वन एक्टिव हो जाएगा और इनपुट वन से आपका आउटपुट वन एक्टिव हो जाएगा, और जैसे ही आपका आउटपुट वन एक्टिव होगा तो आपकी कॉइल पे सप्लाई चली जाएगी। मतलब आपको अगर PLC की बात करूं तो इस इनपुट से इस आउटपुट को एक्टिव कराना है। ये लीजिए, मैंने एक इनपुट लगाया और उससे एक आउटपुट को ऑन करा दिया। ये हो गया मेरा I one, ये हो गया मेरा क्यू। जब मैं पुश बटन टू को प्रेस करूंगा सिलेंडर रिवर्स आएगा, यहां से ऑयल जाएगा। उसके लिए क्या करना है, मेरे को इनपुट टू को एक्टिव कराना है। इनपुट टू कैसे एक्टिव होगा, जब पुश बटन टू को प्रेस करूंगा, प्रेस करती है हमारा इनपुट टू एक्टिव हो जाएगा, आई टू। आई टू से क्या आउटपुट मिलेगा हमें, क्यू टू। और वो क्यू टू किसको दे रहा है सिग्नल, फील्ड में कॉइल वाई टू को। और जैसे वाई टू पे सप्लाई पहुंच जाएगी, वाली कंडीशन आ जाएगी आपकी, तो तेल ऐसे जाएगा, यहां से तेल जाएगा, तो ये सिलेंडर पीछे की तरफ मूव करने लगेगा। तो ये आपका friends PLC ladder diagram. तो फ्रेंड सिंपल सा हमने एक कॉन्सेप्ट लिया जिसमें कोई ज्यादा हमने एक्स्ट्रा इक्विपमेंट्स यूज नहीं किए। सिंपल एक डायरेक्शन कंट्रोल वॉल्व लिया हुआ है। इस डायरेक्शन कंट्रोल वॉल्व के थ्रू हमने सिलेंडर को ऑपरेट कराया फॉरवर्ड एंड रिवर्स कंडीशन में। उसकी हमें PLC wiring की। PLC wiring में क्या होता है, PLC ली, जो इनपुट होते हैं पुश बटन के थ्रू आएंगे वो इनपुट पे दे दिए, आउटपुट कहाँ जाएंगे फील्ड पे, जो कॉइल पे, तो वो हमने उस तरह से कनेक्ट कर दिए। और उसके बाद हमने इसका सिंपल सा एक PLC लैडर लॉजिक तैयार किया है। तो आशा करता हूं फ्रेंड आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इसके बाद भी अगर आपका डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। और अब मैं आपको एक होमवर्क देके जा रहा हूं फ्रेंड। अभी यह क्वेश्चन था, हमारे पास दो पुश बटन है, अब हमारे पास एक पुश बटन है जिससे सिलेंडर फॉरवर्ड जाएगा, लेकिन रिवर्स आने के लिए वहां पे एक लिमिट स्विच या फिर रीड स्विच मान लीजिए आप, रीड स्विच कनेक्टेड है आगे, जैसे ये आगे जाएगा, मान लीजिए आगे गया, यहाँ पे एक सेंसर या रीड स्विच कनेक्टेड है, उसको जैसे सेंस करेगा ये ऑटोमेटिकली पीछे आ जाएगा। अब इसके लिए आप Hydraulic Circuit तो ऐसा ही रहेगा, इलेक्ट्रिक डायग्राम बनाइए, साथ में PLC program भी बनाइए। अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं इसके ऊपर भी वीडियो जनरेट कर दूंगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe.